Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी YouTube वीडियो के ऊपर 10, 20, 30, 40, 50 या 100 Views आते हैं या कभी-कभी आपकी वीडियो के ऊपर 150 200 Views आता, आते हैं, उससे ज़्यादा Views नहीं आ रहे हैं और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि मेरी YouTube वीडियो पे Views क्यों नहीं आ रहे हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी टिप्स और या ट्रिक्स देने वाला हूं, बताने वाला हूं, जिनको अगर आप अपनी वीडियो में सही से यूज़ करेंगे तो आपकी जो Views वाली प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको सबसे पहली टिप बता देता हूं। सबसे पहली टिप है कि आपको अपनी YouTube वीडियो को बनाने से पहले उसका एक थंबनेल अच्छा सा क्रिएट करना चाहिए, एक कैची सा थंबनेल आपको बनाना चाहिए। ऐसा मैं इसलिए क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप कोई वीडियो YouTube पर अपलोड करते हैं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके सब्सक्राइबर्स के पास जाता है, या फिर YouTube जब उसे सजेस्ट करता है, रिकमेंड करता है सर्च के थ्रू, जैसे भी दूसरों के आगे उस वीडियो को भेजता है, सजेस्ट करता है, तो उसका सबसे पहले लोगों को थंबनेल ही दिखाई देता है। अगर आपका थंबनेल अच्छा होगा, कैची होगा, बहुत ही ज़्यादा ऐसा होगा कि लोग उस पर क्लिक किए बिना ना रह पाएँ, या फिर बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा कि लोगों को उस पर क्लिक करना ही पड़ेगा, तो इससे आपका क्लिक थ्रू रेट, जो आपका सीटीआर है, वो इंक्रीज़ होगा, और सीटीआर बढ़ेगा तो आपके Views इंक्रीज़ होंगे और आपकी वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा Views आएंगे। इसलिए आपको एक थंबनेल, अच्छा सा थंबनेल क्रिएट करना है। उसके बाद ये आपको वीडियो बनाने से पहले करना है। जब आप टॉपिक आपके माइंड में आ जाए तो उसके बाद आपको सबसे पहले थंबनेल क्रिएट करना है, और थंबनेल आप कैनवा एप्लीकेशन से क्रिएट कर सकते हैं या पिक्सल लैब से क्रिएट कर सकते हैं। बहुत अच्छा, अगर आप मोबाइल फ़ोन ही यूज़ करते हैं तो इन दो एप्लीकेशन से आप एक अच्छा सा थंबनेल क्रिएट कर सकते हैं। जितना अच्छा आपका थंबनेल होगा, जितने ज़्यादा वो लोगों को अट्रैक्ट करेगा, उतने ज़्यादा Views आपको उस वीडियो पर देखने को मिलेंगे। क्योंकि YouTube जब सजेस्ट करता है, पहले वो 10 लोगों को भेजता है, 50 लोगों को भेजता है, फिर 100 लोगों को, 500 को, 1000 को, लाख को, इस तरीके से YouTube सजेस्ट करता है। अगर 50 लोगों ने आपकी वीडियो देख ली, 500 लोगों ने देख ली, तो YouTube आगे से आगे आपकी वीडियो को सजेस्ट करता रहता है। इसलिए आपको एक अच्छा सा थंबनेल बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात करते हैं दूसरी टिप के बारे में। अब मान लीजिए आपने थंबनेल तो क्रिएट कर लिया, अब जब वीडियो दूसरे लोगों के सामने जाती है तो उनकी जो दूसरी नज़र है वो आपके टाइटल के ऊपर जाती है। तो आपको जो टाइटल बनाना है वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाना है, बहुत ही ज़्यादा कैची बनाना है। आपको उसमें कैची वर्ड्स यूज़ करने हैं जो सर्चेबल हों, जो ज़्यादा सर्च होते हों, उस तरह के उसमें कीवर्ड्स आपको यूज़ करने हैं। और एक अच्छा टाइटल अगर आप बनाएंगे तो आपकी वीडियो पे ज़्यादा क्लिक्स तो आएंगे ही, क्योंकि आपने थंबनेल भी अच्छा क्रिएट किया हुआ है। जितने ज़्यादा क्लिक्स आएंगे उतने ज़्यादा व्यूज़ उस पर आएंगे और उससे आपकी जो वीडियो है वो वायरल भी हो सकती है। अब बात करते हैं तीसरी टिप के बारे में। आपने थंबनेल क्रिएट कर लिया, उसके बाद उसमें टाइटल भी आपने सोच लिया, एक अच्छा सा टाइटल भी लगा दिया। अब बात करते हैं उस वीडियो के अंदर जो आप बोलेंगे, आपकी जो स्क्रिप्ट है उसके बारे में थर्ड टिप है। तो आपकी जो स्क्रिप्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए और आपकी स्क्रिप्ट ऐसी होनी चाहिए जो आपने थंबनेल में दिखाया है वो उस चीज़ को जस्टिफाई ज़रूर करे। मतलब ऐसा ना हो कि आपने थंबनेल में कुछ और बना दिया, कुछ और लिख दिया और स्क्रिप्ट में आप उसके बारे में कुछ बोल ही नहीं रहे। मतलब आपके जो स्क्रिप्ट है वो बिल्कुल अलग है और आपका थंबनेल बिल्कुल अलग है। आपको इस तरीके का क्लिक बैट बिल्कुल नहीं करना। आप थोड़ा बहुत कर सकते हैं लेकिन उसमें भी वो जस्टिफाई होना चाहिए आपके थंबनेल के साथ। तो अगर आप एक अच्छी स्क्रिप्ट लिखेंगे, एक अच्छा थंबनेल बनाएंगे और एक अच्छा टाइटल लिखेंगे तो आपकी वीडियो पे व्यूज़ 100% आएंगे। आपकी जो ये 10, 20, 50, 100, 200 वाली व्यूज़ वाली प्रॉब्लम है वो 100% सोल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.